लेकर हम समझते हैं कि सदर जरदारी सिर्फ पहाना है अठारवी आईन और 1973 कॉंस्टिटूशन असल निशाना है जमुरियत असल निशाना है अपना नालाइकी को चुपाना अपना मौाशी देशत गर्दी को चुपाना अवाम को घुमरा रखना इस काम्याब नहीं होंगे यह समझते हैं कि हमें मैं शुरू से कहता आ रहा है यह समझते हैं कि हमें ड़गा के डिरा के हमारा जबान बंदी कर सकते हैं मैं उनके वाज़ए पेगान देना चाहूंगा क्या आपने तो सदर्जजारी को अरेस्ट अब कर लिया है कल मैं हकूमत को आफर देता हूँ आप अवाम दोस्ट बजट लेकर आए अवाम दोस्ट बजट लेकर आए मैं डेस्क थंपिंग भी करूँगा मैं अवाम दोस्ट बजट को सपोर्ट करूँगा मुल्क के मफाद के लिए हमने हमेशा यही कदम उठाया आप वह अवाम दोस्त बजट लेकर आए तो वाले दुछवर मुझे भी एरहस करवादे कोई अतरास नहीं होगा लेकिन आप अवाम दुछमन बजट लेकर आते हो और समझते हो कि इसलिए आपने मेरा वालिद को इस उमर में बंद कर दिया मेरे कारकुन को मेरे ओदेदारों को मेरे कैंडिडेट्स को धंकिया दे रहे हैं मुझ समेट मेरे खांदान को धंकिया दे रहे हैं और उससे मेरा जबान बंदी होगा में आपके मौाशी, देशत, गर्दी और अवाम के मिसाल पे नहीं भूलेंगे तो आपका फूल है आप अवाम तुश्मन बचिट लेकर आएं मैं आपको दखाऊंगा कि एतिजार्ट क्या होता है आपको हिसाब देना परेगा अगर आप अपने प्रामिसेस पे जो वादे आप ने किये थे सेलेक्शन में अवाम के साथ वो उन पे पूरे नहीं उर्दे हैं अवाम तुश्मन बचिट लेकर आते हो तो जैसे हम पहले आपका मुखालफत करते आ रहे हैं हम आपका मुखालफत करते रहेंगे गारी का सुनामी खड़ा कर दिया है जिस तरीके से वो यह पूरा हकूमत आउटसोर्स किया गिया है I.M.F. को जिस तरीके से वो सबाए खुद मुछतारी और सबाए रीसॉर्सेश पे हमले करते हैं सिंद से इनके हॉस्पिकल्स हमारे एदारे हमारा रीसॉर्सिस बाकी सुबे में जो उनके हरकते हैं वो आपके सामने हैं इसका मखालफत सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर सकती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती रहेंगी हम इनके दुबाव से डरने वाले नहीं है जो के हमले हो रहे हैं हमारा जुडिशिरी पे मैंने सबसे पहले इस इशु को उठाया कि हकूमत एक सेलेक्टिड जुडिशिरी सेलेक्टिड ऑपोजेशन और सेलेक्टिड मीडिया चाता है जो मुहिम शुरू किया गिया है Honorable Judge साहिबान के खिलाफ उसका हमारा पार्टी की CC ने मज़हमत की है पाकिस्तान People's Party अपना असूली मौकर अदली आकली, खुदमुक्तारी और जुडिशिल रिफॉर्म से हम काइन हैं हम समझते हैं कि हुकूमत को या किसी और को ये जुरत नहीं हो सकता कि वो अपना Selected Judges बेज़े साथ साथ पाकिस्तान People's Party के Manifesto में भी है कि जुडिशिल रिफॉर्म जुरूरी है जुडिशिल रिफॉर्म जुरूरी है और पाकिस्तान People's Party की वो जुडिशिल रिफॉर्म ले आ सकती है हम उस जुडिशिल रिफॉर्म जुडिशिल रिफॉर्म जुडिशिल रिफॉर्म के लिए अपना जुडिशिल जारी रहेगा हमने इंसानी हुक पे तफसील से बात की Central Executive Committee meeting The Central Executive Committee of the Pakistan People's Party has noted the erosion of human rights in Pakistan across the board for the journalist community, for the media community, for the civil society, for opposition political parties, for provincial political parties, for national political parties हम इसका ना सिर्फ मजहमत करते हैं बत हम अपना पूरा ताकत इस्तमाल करें अपने अवाम के इंसानी हकूक कर तहफुज करेंगे हर फोर्म पे कॉर्ट में सदकों के पालमान पे हम अवाम के इंसानी हकूक आपके इंसानी हकूक कर तहफुज के लिए हर कड़म उठाने के लिए तयार है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंच्रल इग्जेकिटिव कमिटी मीटिंग फाटा में जो सूरत तयार जो सिचुएशन डिवेलप हो रहा है उसमें मैंने पहले भी अपना मौकिफ दिया है कि हर शेहरी को आर्टिकल टैने के मिताबिक फ्री ट्राइल का हक है हर शेहरी को एतिजाज करने का हक है हर शेहरी को पुलिटिकल असोसिएशन का हक है हर शेहरी को अपना मौकिफ अपना दिफा करने का हक है वो हक आप अपने वजीरिस्तान के साथी से नहीं चीन सकते हैं मारे दो M&A's हैं वजीरिस्तान के उनका production order फॉरण जारी की जाए ताके हम उनसे भी सुन सके के वहां हुआ क्या है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हमेशा एक जमन अलाना किरदार अदा किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वफाकी चमात है जो अवाम के मिसाल का हल नकालना चाते है ये जो totalitarian authoritarian हकूमत है इन्होंने M&A's को भी arrest करवा दिया हमारे candidates मुझे complain करे रहे हैं FATA से कि हमें election campaign ने चलाने दे रहे हैं हमें अपना जलूसे ने नकाले दे रहे हैं तो अगर ये pre-poll ring नहीं है और क्या FATA के elections में ये ringing करने जा रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की Central Executive Committee ने इसको भी condemn किया है और political involvement, political consensus, political dialogue के बगए FATA या कोई और मसला हल नहीं हो सकता है जितना ताकत, जितना force हकूमत इस्तमाल करने के कोशिश करेंगे उससे मसला ज्यादा भरता जाएगा Pakistan People's Party ने फैसला किया है कि Pakistan People's Party का राप्ता कमिटी बनेगा हमारा राप्ता कमिटी जो है अपना क्यादत के जो अवामी राप्ता मौहिम का schedule है तरीकर कार है, strategy है वो ते करेंगे हमारा राप्ता कमिटी, opposition जमाते के साथ पारलेमान के अंदर, पारलेमान के बाहर on all issues, due consensus हमने बनाना है वैसे उनको भी engage करेंगे और आप दोस्तों को, media दोस्तों को, सबको engage करेंगे और साथ-साथ हमने ये हिदायत दिया है हमारे जो सुभाई तन्जीमे है हमारा provincial presidents है के आप अपना strategy बनाएं मैं आ रहा हूँ दम दम मस्कल अंदर होगा हमने इंसानी हकुक, जम्हूरी हकुक और मौाशी हकुक पर compromise नहीं करने के लिए त्यार है और हम इस सूरते हाल इस सूरते हाल में जहां मीडिया पे इतना पाबंदिया है जहां इतना censorship है उस इन सूरते हाल में हम समझते हैं कि आवामी राप्ता के अलावा people's party के पास कोई option ही नहीं हमने public को engage करना है उनको अपनी ही मौाश्री हकुकत थाफ़ज इंसानी हकुकत थाफ़ज जह मौरी हकुकत थाफ़ज करवाने के लिए Pakistan People's Party अपना किरदार अदा करेगी आखिर में आप सब को एक और चीज़ हमने इस पे भी बहस किया था कि the conduct of our speaker and deputy speaker in parliament वो हमारे लिए it was absolutely intolerable multiple occasions पे opposition पो ना सिरफ बात ने करने देना तो इसका हक है लेकिन जिस तरीके से हकुमती बेंचे से इशाराई पे चल रहे हैं ये it's not up to the standards of the office of the speaker of the national assembly तो इस पात पे Pakistan People's Party का मुतालबा है कि ये जो speaker saab है तो उनको अपना ओदा से अलग होना परेगा I think I have covered all the points of the CEC आप बीजू और स्वाद उन से लेंगे Sorry, last thing on the speaker So speaker saab ने ना सिर्फ मुझे ने बात करने दिया ना सिर्फ मेरा खावतीन MNAs जिस पे तशदद हिया ना पिछले बार ना अब बात करने दिया ना हाउस को बताता है जब उनके मेंबरान वजीरस्तान से अरेस्ट होते है जो उनके जिम्हदारी है ना उनके production orders निकालते हैं और आज भी सदर्जदारी के production orders बुजदली की वज़़ज़ से कर्पुटली होने के वज़ज़ से उन्होंने नहीं निकाला कल तक मैं expect करता हूँ कि अगर ये खुदमुक्तार है production orders होंगे अगर नहीं है तो फिर आप सब के सामने हैं अब मैं आपका सवाब देता है अहमा होला अहमा होला अहमा होला तो क्या इस सूरतेहाल को आप गोरलेट नहीं का रहें कि पसे पर्दा भी कोई एजंडा है तो इस टीपस पाटी एक बड़ी जमात है इसको कैसे दिखे कि रहता है तो जहां तक पसे पर्दा मैं समझता है पसे पर्दा नहीं है आप I know that it was sensitive but आप मेरा election campaign को गोर से देख ले शहीद मौतरमा बेनजी भुटो के सालगरा पे 21st June 2018 में मैंने लरकानों में एक function से खताब करते हुए कहा था कि ये मुझे नजर आ रहा है कि control democracy, control media control हकूमत लेकर आना चाहते हम इनको ये ने करने देंगे word censor हुआ, ने चला मेंकर मैंने वो बात की मेरा पूरा campaign में मैं ये कह रहा था कि ये कटपुथली हकूमत ले आना चाहते है कटपुथली opposition ले आना चाहते है अथार्वी आईएं को अथार्वी तर्मीम को 1973 की आईएं को wind up करना चाहते है उस वक्त मीडिया के दोस्ते और दूसरे जोस्ते मुझे कहते थे आप तो paranoid हो, ये होने ही रहा है अब आपके सामने है हर तरफ से, आपके हुकूपी मेरे हुकूपी, हम सबके सुबे के हुकूपी हमले हो रहे हैं, हम ये बलदाश नहीं कर सजिते हैं हम, हम अवाई, राक्ता मौहिं का बात करें के मैं समझता हूं कि तहरीक होने से पहले, मैंने अवाई को बताना है कि क्या जल्म हो रहा है कि इस वक्त अनफॉचनेटली जैसे मैंने प्रेस कॉंफरस में कहा मरते हैं पिय है और रोने नहीं देते हैं जी राओ खलील सर आज टीवी से तो ये बताईएगा ज़र्दारी साथ ग्रिफतार हो चुके हैं क्या इदुल-फितर के बाद जो एक तहरीक चलना थी हकोमत मुखालिब क्या ये उसका रद्यामल है और सेकंडली ज़र्दारी साथ के बाद जो अपोजीशन का एक बड़ा ल ठाया के वो मौशी सता पे तो नाकाम हो रहे हैं उनके हर वादा जोटा निकला खान का हर वादा जोटा निकला हर नारा ठोका निकला और अवाम ये समझती है कि जिनोंने हमें दस करोर नोक्रिया का दावा किया था वो मुझूद नोक्रिया चीन रहे हैं मैं हर वो पाकिस् पाकिस्तानी को बताना चाहताू हो कि जिस-जिस फ़र्द इंसान को इस र कुमत में बेरउदगार कर दिया है अब ना समझो कि आब बेरॉदगार हो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हिकुमत आईगी और हम इससब को वापस रहा रुगार दिलवाएंग़ इतिसाब का इनसाफ का दावा हर जो इतिसाब का एदारा है पक्तुनख्वा में बंद हर जो खैबर पक्तुनख्वा या उनका एलाई से तालोग रखने वाले करॉप्शन केसिज या नाइज़दे थे उनके खिलाफ कोई आक्शन ने लिया जाता है जब गलती से नाइब चैमर्ण के मुझे निकल जाता है कि इनके खिलाफ भी केसिस है अगर वो खुलते हैं तो हकूमत के जाता है तो फिर वो हमला करते है नाइब चैमर्ण के उपर और पिर जब उनको मज़ा नहीं आ रहा है कि जुडिश्री तो बहुत आइस्ता चल रहा है जुडिश्री को उनको तो कभी नज़र में रिलीफ है तो जुडिश्री पर भी हमला जुडिश्री को भी खौफ ज़दा करे कि लाइन टो करे अरेस्ट करे जो हम कहते हैं अरेस्ट करे बुजदिल है, बुजदिल हकूमते हैं, जो कोच से भी डरते हैं, मीडिया से भी डरते हैं, आपोजिशन से डरते हैं, अवाम से डरना चाहिए जमूरी कुवतें तम तोर चुकी हैं, या वो कम्जोर हो चुकी हैं, कि ये आज जमूरियत फिर कटारे में हैं, देखो, मैं समझता हूं, कि पाकिस्तान की जमूरियत ने, हम सब ने, काफी काम्याबियां हासिट की, ना सिरिफ एक हकूमत का प्रीस्ट्र ट्रांस्फर रॉप जमूरियत ने, हमने ये रोकना हैं, हमने अपने इदारों को अपने काम पे लगाना है, हमने अपना अदलिया की, इंडिपेंडेंडेंस को, इंटेग्रिडी को, और रूल अव लोग को डिफा करना है, हमने पारलमान को सुप्रेमिसी को, कि एक फरक है, बाकी सब अदारे हैं, जो है, उनके हर मेंबर, चाह वो छोटा का छोटर हो, या वो अदारा का सरबरा हो, वो ये इस मुल्क के अवा के नमाइन दे हैं, उनके वोट से आते हैं, आप हम इस मुल्क के फैसले, इस मुल्क के अवाम, इस मुल्क के फैसले, इस मुल्क के फैसले करने का हमारे पास अजाज़त है, पालमान पर पास ये ताकत होना चाहिए, और हम उस पालेमान पर पास ये ताकत होना चाहिए, और इसम्बली के अंदर भी उनके खलाफ वोट अफ लोग उन्टेस आ सकता है इन्शाला हम इस पर बात करेंगे इस वक्त तक हमारा सिर्फ मुतालबा है अगर उनके कोई मौडल अथॉरिटी है अगर उनका अखलाकियात है तो फिर वो खुद ये फैसला करेंगे कि उनको या आजाद तरीके से इस कुर्सी को इस ओदा को संबालना पड़ेगा या इस्तिफ़ा देने पड़ेगा लेकिन अगर हम समझते हैं कि ये इस कदम को नहीं इठा रहे हैं तो फिर हम ना सिर्फ आपोजिशन पार्टी के सब मिल जाएंगे इस पर बात भी करेंगे लेकिन जरूर ये कादम भी उठा सकते हैं फोजिया से पूछने जरा धिर आप करूए थैंक ये जो आपको अलग नज़र आ रहा है इस इस दिफरेंस बट्विशन का सियासत और ऑपर्टुनिस्टिक सियासत जो खान साब करता है खान साब का सियासत ये था कि मैंने बनना है वजीरिया उनसके बाद कोई प्लान नहीं था हमने सिर्फ बनने थे वजीर आजम तो हम भी कह सकते हैं कि हकूमत गराए वैसे तो शुरू दिन पे में बाकी ऑपोजिशन पार्टी को किन्विंस नहीं करता है कि वो पालमान में आए मैं कहता है आप बाहार रहें लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शुली नजरियाती पालमान में इसलिए हम पामाना हर्कत बुजल हम लेकिन खजल नहीं कर सकता हमने सब मिल के पाकिस्तान के अवां के मिसाईल का हल नेकालना है ये जो अखॉरिटारियन अमिराना हरकतِ बुजडिल हकूमत के हैं ये अवाम को बेविकूफ करने के कोशिश है लेकिं काम्याब ने है वकार सथी जो अफ़ार था आपके घर में तमाम स्यासी जमातों का उसके बाद एक सेंसिया सामने आएटी कि शाहिद बेर तुमाम जो स्यासी कुटे हैं वो मुझूदा हुकूमत के खलाब एक पेश पे आ I think मुफान होगा. अभी भी मुफान हो रहा है. ऐसे ये प्रेइपलान था ना? हमने अर्यड आदेर अलान कर लिया. मैंने मेड जेपे लीबर देर अलान कर लिया. उसके बाद इससरी जमाते ने भी अलान कर लिया. कि आईद के बाद हमारा आवामी रापता तो जरूरी है. मौाशी हकोग, इंसानी हकोग, और जमूरी हकोग पे जो हो रहा है उस पे हमने आवाम को बताना है, हमने वो तो अलान कर लिया तो उसको जवाब में हकूमत ने ये सब कुछ किया है मैं ऑपोजिशन को दबाव में डालने में, मुझे दिराने के लिए, मेरा जबान बनी करने के लिए लेकिन ये इनकी भूल है, मैं शहीद मौतरमा बेन अजीर भुटो का बेटा हूँ और मैं डरने में